नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Vidhilogy पर। आज हम लोग ESMA act के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, इसका जो ESMA act जो है उसको किस तरीके से चेंजेस करके मध्य प्रदेश में लागू किया गया। दोस्तों, ESMA act जो है यह एसेंशियल सर्विसेज मेंटेन एक्ट कहा जाता है इसको, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने 1968 में पारित किया था। यह एक्ट उस वक्त इसलिए लाया गया क्योंकि जो सरकारी कर्मचारी या संगठन थे वह लोग अगर हड़ताल पर चले जाते थे तो उसकी वजह से जो आम जनजीवन है वो प्रभावित हो जाता था। तो ऐसी अननेसेसरी हड़तालों को रोकने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये एक्ट लाया और इसके अंतर्गत ऐसी सेवाओं को जोड़ा जो कि बहुत ज़रूरी है, यानी कि अति आवश्यक है, आम जनजीवन को प्रभावित न हो, इसलिए उस उन्होंने इन सेवाओं को उस अधिनियम के अंतर्गत जोड़ दिया। और उसमें ये व्यवस्था की गई कि उससे जुड़े जो सरकारी संगठन हैं वो लोग जो हैं हड़ताल पर नहीं जा सकेंगे और अननेसेसरी ऐसी कोई जो काम को रोकने की जो कार्य है वह नहीं कर सकेंगे। दोस्तों, यह जो एक्ट है ये ज़रूरी नहीं है कि सरकारी संगठनों पर ही लगे, अगर ऐसी आवश्यकता पड़ती है तो ये गैर सरकारी संगठनों पर भी लागू किया जा सकता है। हमारे मध्य प्रदेश ने इसे लागू किया 1979 में, क्योंकि केंद्र सरकार ने जब ये एक्ट बनाया तब यह सारे राज्यों को छूट दी थी कि वह लोग अपने अपने स्तर पर इसके अंदर जो चेंजेस हैं वो कर कर और अपने अपने राज्यों में इसे लागू कर सकते हैं। और इसके अंतर्गत यह छूट भी दी गई कि अगर भविष्य में कुछ ऐसी सेवाएँ उन्हें लगती हैं जो अति ज़रूरी हैं या मतलब बहुत ज़रूरी हैं आम जनजीवन के लिए, तो वह उस सेवाओं को इस एक्ट के अंतर्गत जोड़ सकते हैं। दोस्तों, 1979 में मध्य प्रदेश ने एक्ट लागू किया जिसका नाम था मध्य प्रदेश राज्य अत्यावश्यक सेवा संधारण तथा विच्छिन्नता अधिनियम 1979। यह एक्ट हमारे यहाँ पर 17 अप्रैल 1979 को लागू हुआ और इसी दिन इसे राज्यपाल की अनुमति भी प्राप्त हुई थी। दोस्तों, इसके अंतर्गत और क्या है उसके बारे में हम आगे डिस्कस करते हैं कि कोई अगर इस एक्ट के अंतर्गत बनाए गए नियम का उल्लंघन करता है तो उसके लिए क्या शास्ति है, यानी कि क्या पेनल्टी है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। दोस्तों, याद रहे कि इस एक्ट का अभी हाल फिलहाल में अगर हम उदाहरण देखते हैं तो हमारे राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं श्री शिवराज सिंह चौहान जी, उन्होंने अभी इस एक्ट को लागू किया था, यानी कि 8 अप्रैल 2021 के दिन उन्होंने एक ट्वीट के माध्यम से एक ट्वीट किया था उन्होंने, जिसके अंदर लिखा गया था कि जितने भी स्वास्थ्य कर्मचारी हैं उन्हें अपनी ड्यूटी पर आना ही होगा, उनके ऊपर यह ESMA act उन्होंने लागू कर दिया था। यदि इस ESMA act की जो कंडीशन है अगर उन्होंने लागू की है और अगर इसका कोई उल्लंघन करता है तो उसके लिए इसके अंतर्गत शास्ति बताई गई है। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करे हम आगे शुरू करते हैं और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो please like, share and subscribe जरूर कीजिए। चलिए दोस्तों, इसका नाम है मध्य प्रदेश अत्यावश्यक सेवा संधारण तथा विच्छिन्नता निवारण अधिनियम 1979। इसकी अधिनियम संख्या क्रमांक जो है वह है 10, जो कि 1979 ईयर का है। यह अधिनियम संख्या क्रमांक जो है ये याद रखिएगा दोस्तों, क्योंकि यह एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। इस एक्ट को राज्यपाल की अनुमति 17 अप्रैल 1979 को मिली और यह लागू भी उसी दिन हुआ। इसके अंदर टोटल 11 धाराएं हैं और एक अनुसूची है। इसका विस्तार जो है वो पूरे मध्य प्रदेश पर है, जो कि धारा एक के अंदर बताया गया है, और इसका जो प्रारंभ है वह उसी दिन से हुआ जिस दिन राज्यपाल की अनुमति मिली।
धारा दो, अधिनियम का लागू होना मतलब एप्लीकेशन ऑफ एक्ट। तो इसके अंदर यह बताया गया है कि यह कहाँ कहाँ और कौन सी सेवाओं पर लागू होगा और उन सेवा के अंदर किन व्यक्तियों पर लागू होगा। तो मैंने आपको बताया है कि जो यहाँ स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कि यह पांच तरीके की सेवाओं पर लागू होता है। एक है वैज्ञानिक, दूसरा तकनीकी, तीसरा कार्यपालिक, और चौथा है प्रवृत्ति, यानी कि ऑपरेटिव टाइप की जो चीज़ें होती हैं, यानी कि जो ऑपरेशनल हैं, चलित कार्य, चलित जो कार्य चलते रहते हैं उनके ऊपर, या फिर अनुसचिव व्यक्ति, मिनिस्ट्रियल मिनिस्ट्रियल जो पर्सन होते हैं उनके ऊपर। तो ये पांच तरीके की जो सेवाएं हैं यह इसके अंदर बताई गई है। अब इन सेवा से संबंधित व्यक्ति कौन होंगे, तो वो ठेके पर रखे गए, यानी कि संविदा कर्मचारी। जैसा कि हम आजकल देखते हैं कि संविदा शिक्षकों की जो भर्ती होती है, या फिर हमारे कोर्ट के अंदर हमने देखा है आजकल कि जो लॉ क्लर्क की जो भर्ती हो रही है वह भी आजकल कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होने लग गई है। तो वैसे कर्मचारी, या जो पूर्णकालिक नियोजन में नहीं है, यानी कि जो पार्ट टाइम है, जो कुछ टाइम काम करते हैं कुछ टाइम नहीं करते हैं, तो वह व्यक्ति भी इसके अंतर्गत सम्मिलित हैं। तीसरा है आकस्मिक व्यय से भुगतान पाने वाले, यानी कि जो कंटिंजेंट फंड होता है हमारा स्टेट का, उससे अगर कोई भुगतान पाने वाला अधिकारी है या कोई कर्मचारी है तो वो अभी उसके अंदर काउंट होगा। चौथा है कार्यभारित की स्थापना में नियोजित, यानी कोई कार्यभारित मतलब यानी कि कार्यभारित से यहाँ तात्पर्य है कोई ऐसा कार्य जिसके ऊपर जो उसका स्टैब्लिशमेंट है वो उन लोगों के ऊपर या उन कर्मचारी के ऊपर भारित है जो उसमें कंटिन्यू काम करना पड़ेगा उनको, अगर वो उससे पीछे हटते हैं या मना करते हैं तो ऐसे लोग भी इसके अंतर्गत संबंधित है। पांचवा है राज्य सरकार या उसकी किसी एजेंसी से किसी भी नाम से आर्थिक फ़ायदा प्राप्त कर रहा हो, मतलब इसका एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं एन जी ओज हो गए, यानी कि जो एन जी ओ होते हैं अगर वो किसी राज्य सरकार से फंडिंग लेते हैं तो वह भी इस सेवा के अंतर्गत संबंधित है। या फिर जो लोक स्वास्थ्य के संबंध में सार्वजनिक फ़ायदे के लिए कर्तव्यों का निर्वहन करने की जिनसे अपेक्षा हो, मतलब ऐसे लोग जो किसी ऐसे कार्य में इन्वॉल्व हैं जिससे किसी लोक सहायता पहुंच रही हो या लोक के लोक को फ़ायदा हो रहा हो, तो वह सेवाएं भी इसके अंतर्गत संबंधित है। धारा तीन, इसके अंदर परिभाषा, इसके अंदर दो जो हैं वो बताए गए हैं परिभाषा के परिभाषा के अंदर। पहला है अत्यावश्यक सेवा, यानी कि बहुत ज़रूरी जो सेवाएं हैं उसका मतलब क्या होगा, तो वो वही होगा जो कि अनुसूची में वर्णित किए गए हैं। इसके साथ में एक अनुसूची दी गई है दोस्तों, उसके अंतर्गत सारी जो हमारी जो सेवाएं हैं जो अत्यावश्यक की कैटेगरी में रखी गई है वह बताई गई हैं। तो उसी के जो बारे में हम आपको बता रहे हैं, ये जो पॉइंट पाँच पॉइंट जो बताए हुए हैं, यही जो पाँच पॉइंट है ये हमारी अनुसूची में दिए हुए हैं। पहला है वैज्ञानिकी, तकनीकी, कार्यपालिक, प्रवृत्ति तथा अनुसचिव व्यक्ति। तो यहाँ ये जो अपने अभी यार पढ़ा कि जो सेवाएं होंगी वो किस प्रकार की होंगी, तो वह उसी का एक पार्ट है जो पहला है। इसमें ये बताया गया है कि जो वैज्ञानिक, तकनीकी और कार्यपालिकी, इससे मतलब ये होता है कि ऐसे जो आपके कर्मचारी हैं जो इन सेक्टर से जुड़े हुए हैं उनके लिए यह सेवा लागू होती है। तो इसके अंदर कौन-कौन से, मतलब जो ये फर्स्ट पॉइंट है इसके अंदर कौन-कौन काउंट होगा, तो उसमें है बिजली का उत्पादन या पारेषण या उसका वितरण। पारेषण का मतलब होता है उसको स्टोर करना, या वितरण यानी कि उसको बांटने का जो सिस्टम है उसमें जो भी इन्वॉल्व कर्मचारी हैं वो हो गए।
दूसरा है इसके अंदर कि कोई लोक तथा राज्य मोटर परिवहन तथा कर्मशालाएँ, मतलब जो आपका ट्रांसपोर्ट है, लोकल ट्रांसपोर्ट है, उसको बाधित नहीं करने वाली सेवाएँ। तीसरा है इसके अंदर लोक स्वास्थ्य, जो कि अभी की जो सिचुएशन है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उसके लिए एक रेगुलेशन भी जारी किया गया है, उसके बारे में भी हमने आगे इसके अंदर एक अलग से नोट डाउन किया है, वो भी हम आपको बताएंगे। चौथा है लोक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी। या अभियांत्रिकी लोक स्वास्थ्य से मतलब यह है कि जो मशीनरीज होती हैं जो कि हॉस्पिटल्स वगैरह में काम करती हैं या जो लोक स्वास्थ्य रिलेटेड जो मशीनरीज है उनसे रिलेटेड जो व्यक्ति हैं वो भी सेवा के अंदर आते हैं। और इसके अंदर पांचवा आएगा नगर निगम, नगर पालिका या अधिसूचित क्षेत्र जहाँ पर ये ये जो अवश्य अति आवश्यक सेवाएं हैं जो उसके अंदर डाली गई हैं वो वहाँ के जो विकास प्राधिकारी हैं या स्वास्थ्य अधिकारी हैं वो भी इसके अंतर्गत आएंगे। दूसरा है इसके अंदर पॉइंट, परीक्षा के संचालन के लिए नियुक्त व्यक्ति। तो यह वो व्यक्ति होंगे जो कि आपका जो मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल जो भोपाल हो गया उसके अंदर का जो अधिकारी हैं वो हो गए, या फिर जो हमारी परीक्षा लेने के लिए जो इन्विजिलेटर्स आते हैं वो हो गए, या जो विश्वविद्यालय हैं उसके अंदर का जो अधिकारी हैं वो हो गए। और इसके अलावा आप जो व्यावसायिक परीक्षा मंडल जैसे कि ये अपना व्यापम जो है वो इसके अंदर आता है, तो उनके अंतर्गत जो परीक्षा के संचालन के लिए जितनी भी गतिविधियां हैं उसमें जो कनेक्टेड जो कर्मचारी हैं वो सारे ही अत्यावश्यक सेवा के कैटेगरी में आते हैं। चौथा, संसद या राज्य विधानमंडल के निर्वाचन निर्वाचन के लिए नियुक्त व्यक्ति। तो यहाँ निर्वाचन से तात्पर्य यह है कि जो इन संसद या राज्य विधानमंडलों के जो निर्वाचन के लिए जो अधिकारी नियुक्त किए जाते हैं वह भी इस अत्यावश्यक सेवा की कैटेगरी में आते हैं। पांचवा है ऐसा व्यक्ति जिन्हें अनुतोष, पुनर्वास और पुनर्व्यवस्थापन और हानि के निर्धारण व मूल्यांकन का काम सौंपा हो। तो दोस्तों यहाँ इसका बेस्ट एग्जाम्पल समझने के लिए ऐसा समझना चाहिए कि कई बार ओलावृष्टि की वजह से या ज़्यादा बरसात की वजह से हमारे यहाँ पर फसलें ख़राब हो जाती है और उसका जो मुआवजा है यानी कि जो अनुतोष है वह देने के लिए जब गवर्नमेंट ऑर्डर करती है यानी कि सरकार जब आदेश देती है तो वहाँ के जो अधिकारी होते हैं उस लेवल के वो उसका सर्वे करते हैं और उसका जो सर्वे बनाकर रिपोर्ट भेजते हैं, उसके बाद ही वह जो अनुतोष है वो सामने वाले को मिल पाता है। या फिर भूकंप या फिर कोई बाढ़ की वजह से या कोई प्राकृतिक आपदा की वजह से अगर कुछ नुकसान हो जाता है तो उसका वैल्यूएशन करने के लिए या उसका भुगतान करने के लिए जो अधिकारी इन्वॉल्व हैं या जो रिस्पॉन्सिबल हैं वह भी अति आवश्यक सेवा के अंतर्गत आते हैं। इसका जो सेकंड पार्ट है परिभाषा का, उसमें बताया गया है कि कार्य करने से इनकार करना। तो यहाँ ऐसा व्यक्तियों द्वारा ऐसे कार्य का किया जाना जिसका प्रतिषेध धारा पाँच में किया गया है, यानी कि दोस्तों जो धारा पाँच है उसके अंदर बताया गया है कि जो कार्य उसमें बताए गए हैं कि ऐसा कोई कार्य जो अत्यावश्यक सेवा से जुड़े कर्मचारी हैं वह नहीं करेंगे, अगर वो करता है तो वह कार्य करने से इनकार करता है ऐसा समझा जाएगा। धारा चार, ये सबसे इम्पोर्टेंट और मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट सेक्शन है पूरे एक्ट के अंदर, क्योंकि इसी के अंतर्गत आदेश दिए जाते हैं जो हमारे अत्यावश्यक सेवाएँ हैं उनके लिए। धारा चार का बोलती है कि कतिपय अत्यावश्यक सेवाओं में कार्य किए जाने से इनकार किए जाने का प्रतिषेध यानी कि रोकना करने की शक्ति, तो ये किसके पास होगी? तो ये राज्य सरकार के पास होगी। ये तब कि अगर उसको समाधान हो जाता है कि लोकहित या लोक व्यवस्था में साधारण या विशेष आदेश वो पारित कर देगी और ऐसे आदेश की जो तारीख है पारित होने की, उसी दिन से जो अत्यावश्यक सेवा में कार्य करने का जो प्रतिषेध है वो लागू हो जाता है कि अगर कोई प्रतिषेध करता है, मना करता है या किसी काम करने को रोकता है या उसका दुष्प्रेरण करता है तो वह उस आदेश का उल्लंघन करता है, यह समझा जाएगा। इसके अंतर्गत जो अवधि है, जैसे अगर जो आदेश दिया जाता है, जैसा कि अभी 8 फरवरी 2021 के दिन जो आदेश दिया गया वह तीन माह तक वैलिड रहता है। इसकी एक बार में जो जारी करने की शक्ति होती है उसमें ये तीन माह तक वैलिड रहता है। राज्य सरकार अगर चाहे तो ये तीन माह समाप्ति के बाद इसको फिर से अगले तीन माह के लिए बढ़ा सकती है। तीसरा, ऐसा आदेश ऐसी रीति से प्रकाशित किया जाएगा जिसे राज्य सरकार सर्वसंबंधी के ध्यान में लाने के लिए उचित समझे। दोस्तों, वो रीति कोई सी भी हो सकती है, चाहे न्यूज़पेपर में बताया जाए या चाहे सोशल मीडिया पे बताया जाए, जैसा कि अभी पिछली जो है वो ट्वीट करके ये जानकारी दी गई थी, तो वह जानकारी ऐसी हो सकती है जिससे सामने वाले के ध्यान में उसे लाया जा सके। ये स्पेशल नोट हमने डाला है मध्य प्रदेश के रिगार्डिंग, जो कि अभी हाल ही की घटना है कि मध्य प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए 8 अप्रैल 2021 से आने वाले तीन माह तक सरकार ने स्वास्थ्य सेवाओं को अत्यावश्यक सेवाएँ घोषित कर दिया है। इसमें अब कोई भी मतलब इसमें सब कोई भी डॉक्टर, नर्सेज या पैरामेडिकल स्टाफ ड्यूटी करने से, मरीजों का इलाज करने से मना नहीं कर सकता। ये नियम प्रदेश के सभी सरकारी और गैर सरकारी स्वास्थ्य सुविधाओं पर लागू होगा। इस अधिनियम की धारा चार एक का प्रयोग करते हुए राज्य सरकार ने निम्नलिखित को अत्यावश्यक सेवा में शामिल किया है। तो वो सेवाएं कौन-कौन सी है दोस्तों? शासकीय, निजी स्वास्थ्य और चिकित्सीय संस्थान में सभी तरह की सुविधाएं। तो यहाँ जैसे आप देख रहे हैं कि सरकारी और गैर सरकारी दोनों ही इस कैटेगरी में आ सकते हैं। दूसरा है डॉक्टर, नर्स और स्वास्थ्यकर्मी। तीसरा है स्वास्थ्य संस्थाओं से के स्वच्छता कार्यकर्ता। चौथा है मेडिकल उपकरणों की बिक्री, संधारण और विनिर्माण, यानी कि जो मेडिकल जो संसाधन है जिनकी मैन्युफैक्चरिंग और उनका जो बिक्री है वह सब भी सरकारी कंट्रोल से होगा। एंबुलेंस सेवाएं, पानी और बिजली की आपूर्ति, सुरक्षा संबंधी सेवाएँ, खाद्य पेयजल का प्रावधान और प्रबंधन और बायोमेडिकल वेस्ट का प्रबंधन। ये सारी ही जो कैटेगरी है ये अभी मध्य प्रदेश सरकार ने अत्यावश्यक सेवा में इसे जो है डाल दिया है। धारा पाँच, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इसके अंदर बताया गया है कि क्या पेनल्टीज होती हैं अगर आप उल्लंघन करते हैं तो। अत्यावश्यक सेवा में कतिपय क्रियाकलापों का प्रतिषेध यानी कि प्रोहिबिशन, किसी चीज़ को रोका गया है। तो धारा चार एक में विनिर्दिष्ट तारीख से कोई भी व्यक्ति जो अत्यावश्यक सेवा से संबंधित है, चाहे अकेले या सम्मिलित रूप से निम्नलिखित कार्य नहीं करेगा। मतलब वो अकेले भी नहीं करेगा और ग्रुप वाइज भी नहीं करेगा। तो कार्य विराम, कार्य विराम से मतलब है कि किसी भी प्रकार से पूर्ण या आंशिक कार्य विराम का आश्रय नहीं लेगा। मतलब वो बीच में या तो जैसे ड्यूटी पर है और बीच में कहीं चला जाता है, किसी भी काम से या मतलब जो उसका ज़रूरी काम नहीं है उसको छोड़कर चले जाता है जिस ड्यूटी पर है उसको। दूसरा, अतिरिक्त समय कार्य, यदि उसकी ड्यूटी पूरी हो जाती है और उसके बाद राज्य सरकार बोलती है कि आपको अतिरिक्त समय के लिए कार्य करना होगा, अगर ऐसी कोई अति आवश्यक सेवा है तो उसे करना होगा, वो मना नहीं कर सकता। तीसरा, नष्ट या नुकसान नहीं करेगा। धारा पाँच तीन, ये जो तीसरा है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसके अंदर का जो बताया गया है उसके लिए जो प्रावधान किया गया है अपना पेनल्टी का जो कि शास्ति है वह भी इससे इन पूरे जो छः नियम है उनसे अलग है। नष्ट या नुकसान नहीं करेगा, तो यहाँ नष्ट या नुकसान से तात्पर्य है कि वह जहाँ कार्य कर रहा है वहाँ पर अगर कोई मशीनरी है या फिर कोई ऐसी संस्था है जहाँ पर संयंत्र या यान या फिर किसी भवन में काम कर रहा है तो ऐसे भवन को कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा। या अगर उसके पास कोई रिकॉर्ड्स हैं यानी कि कोई लेखा बहिलेखा है तो उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा या उसका प्रयत्न नहीं करेगा नुकसान पहुंचाने का। और अगर इसका कोई दुष्प्रेरण करता है नुकसान पहुंचाने का तो वह भी इस धारा के उपधारा तीन के अंतर्गत इंक्लूडिंग है। चौथा है अनुपस्थिति। वह बिना अनुमति लिए अनुपस बिना अनुमति लिए, अनुमति से मतलब है कि बिना परमिशन लिए वह अनुपस्थित नहीं होगा उसकी ड्यूटी से। पांचवा है कार्य मंदता, यानी कि कार्य जो उसको कार्य दिया गया है उसके अंतर्गत जान कर कर उसको धीरे धीरे करना, यानी कि अगर उसके पास फ़ोन रिसीव करना है तो वो फ़ोन नहीं उठा पा रहे हैं, या उनके पास कोई काम करने के औजार हैं तो जान कर कर उस औजारों को नीचे रख देना और बीच बीच में गैप ले लेना, या फिर कोई भी ऐसा कार्य करना जिससे कि उस कार्य में आ, मतलब जो है स्पीड उसकी जो है कम हो जाए। छठा, कार्य या कार्यलोप। यहाँ इसका तात्पर्य यह है कि कोई ऐसा कार्य नहीं करेगा या कार्यलोप नहीं करेगा जिससे कि जो सामान्य जनजीवन या सामान्य जो हमारी व्यवस्था है वो प्रभावित हो। तो यहाँ कार्य नहीं करेगा यह तो आपको समझ में आ जाएगा। कार्य लोप से मतलब यह होता है कि कोई ऐसा कार्य जो उसे करना चाहिए और अगर वो उसे नहीं करता है तो उसकी वजह से सामान्य जनजीवन प्रभावित होगा, वह कार्यलोप के अंतर्गत आएगा। सातवां है कार्य या कर्तव्यों का निर्वहन। यहाँ दोस्तों यह बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति जो ऐसी सेवाओं में संलग्न है उसका जो कार्य है या उसका जो कर्तव्यों का निर्वहन अगर वो कर रहा है तो कोई उसे नहीं रोकेगा। धारा छः, वादों या कार्यवाहियों का जिला न्यायाधीश के न्यायालय द्वारा संज्ञान। धारा चार एक के आदेश को चुनौती केवल जिला न्यायाधीश के न्यायालय में ही होगी, न कि किसी अधीनस्थ न्यायालय। यहाँ दोस्तों ये बताया गया है कि जो चार एक के अंतर्गत आदेश देती है राज्य सरकार अत्यावश्यक सेवाओं के अंतर्गत, उसका जो कार्रवाई है, उसकी जो चुनौती है उस आदेश को, वह सिर्फ और सिर्फ जिला न्यायाधीश के न्यायालय में ही दी जाएगी, उससे अधीनस्थ न्यायालय में नहीं दी जाएगी। जिला न्यायाधीश उस आदेश पे जो आपने चुनौती दी है उसके ऊपर जो स्टे या इंजंक्शन यानी कि उसके ऊपर रोक या व्यादेश का आदेश जो है वो एक पक्षीय पार्टी नहीं होगा, यानी कि जो है एक पक्षीय एक पक्षीय कार्रवाई वहाँ पर जिला न्यायाधीश नहीं करेगा। यही धारा छः के अंदर बताया है।
धारा सात, शास्ति, पेनल्टी। तो यहाँ पेनल्टी दो तरीके की हो होती है दोस्तों, जो कि हमने धारा पाँच में पढ़ा कि धारा पाँच की जो तीन है उसको छोड़कर बाकी जो भी उपबंध है उसका उल्लंघन अगर कोई करता है या उसका दुष्प्रेरण करता है या उसका प्रयत्न करता है तो उसके ऊपर छः माह या पाँच सौ रुपये जुर्माना या दोनों की पेनल्टी या शास्ति लगाई जा सकती है। दूसरा, धारा पाँच तीन के उपबंध जो हैं, अगर उसका कोई उल्लंघन करता है या दुष्प्रेरण करता है या उसका प्रयत्न करता है तो उसके ऊपर तीन वर्ष का या पाँच पाँच हज़ार रुपये जुर्माना या दोनों का जो है दंड आरोपित किया जा सकता है। धारा आठ, विच्छिन्न करने हेतु उद्दीप्त करने या उत्प्रेरित करने या कोई वित्तीय सहायता या समर्थन देने के लिए शास्ति, यानी कि किसी को उकसाना आ, काम नहीं करने के लिए, तो वो धारा आठ के अंदर बताया गया है। इसमें भी दो पॉइंट हैं कि जो कोई अत्यावश्यक सेवा करने वाले व्यक्ति को धारा पाँच में प्रतिषेध क्रियाकलाप करने के लिए उकसाता है, उद्दीप्त करेगा या उत्प्रेरित करेगा। दूसरा, या धारा पाँच में प्रतिषेध मतलब यानी कि जो रोका गया है जिन कार्य करने से, उसके समर्थन या बढ़ाने में धन व्यय करेगा, मतलब उसको करने के लिए उसे उकसाएगा, प्रेरित करेगा, इस आशय से सेवा कार्य कर रहे व्यक्ति को धन या सामग्री दे देगा। तो इस तरीके की कोई भी कार्य अगर किसी के द्वारा किए जाते हैं, यानी कि वह जो कार्य अत्यावश्यक सेवा के अंतर्गत आता है, अगर उसको करने से किसी को रोका जाता है या कोई ऐसा कार्य जो उसे नहीं करना है उसको करने के लिए प्रेरित किया जाता है, तो वह धारा आठ के अंतर्गत आएगा और यह समझा जाएगा कि उसने इस धारा के उपबंध का उल्लंघन किया है और उसके विरुद्ध कार्रवाई का दंडित कर उसे, मतलब जो उसको जो दंड उसके लिए दिया जा सकता है वह दिया जाएगा। धारा नौ, अपराधों का संज्ञान। तो प्रत्येक अपराध इसके अंतर्गत संज्ञेय होगा। धारा दस, अपराधों का विचारण न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी द्वारा किया जाएगा। याद रहे दोस्तों, जो हमने छः के अंदर देखा कि इसका जो चुनौती है इस आदेश की, वह जरूर धारा छः के अंतर्गत सिर्फ जिला न्यायाधीश को दी जाएगी, उसके अधीनस्थ नहीं। लेकिन इसका जो विचारण है, इसके अंदर जो मामले आते हैं उसका विचारण जो है न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी द्वारा किया जाएगा और उसकी जो रीति होगी वह वही होगी जो सीआरपीसी के अनुसार हो, यानी कि सीआरपीसी के जो अनुसार जो व्यवस्था की गई है, यानी कि निवारण, जांच या अन्वेषण या विचारण करने की, वही प्रक्रिया यहाँ भी अपनाई जाएगी। धारा ग्यारह के अंतर्गत दोस्तों जो है निरसन दिया गया हुआ है। इससे पहले जो विच्छिन्न अधिनियम 1968 का जो था उसे इस एक्ट के द्वारा निरसित कर दिया गया था। यही था दोस्तों पूरा ESMA act और इसके बाद जो है इसके जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो उसका वीडियो भी हम जल्दी लेकर आएंगे। यहाँ तक देखने के लिए thank you and बने रहिएगा हमारे साथ ऐसे ही और वीडियोस के लिए। Thank you for watching.